Good morning everyone. I am Mrs Parwati Kumari from Marwari College Ranchi. आइए सेकेंड ईयर के विद्यार्थियों के लिए है। आज ऑनलाइन क्लास का फोर्थ डे है। बच्चों, पिछले क्लास में मैं स्तूप के प्रकार के बारे में आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। आज मैं आप लोगों को महात्मा BUDH KI JEEWANI के बारे में बताऊंगी। भूमिका। भारत प्रारंभ से ही धर्म प्रधान देश रहा है। वैदिक कालीन जटिलता से उबरने में बौद्ध धर्म ने जनता की मदद की। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व भारत में वर्ण व्यवस्था का प्रचलन पृथक जातियों के रूप में हो चुका था। कर्मकांड धर्म के मुख्य अंग बन चुके थे। ब्राह्मणों ने इसे जटिल तथा आडंबरपूर्ण बना दिया था। यज्ञ तथा कर्मकांड की जटिलता से मुक्ति पाने के लिए जनता व्यग्र थी। धर्म विनाश की ओर अग्रसर था। ऐसे समय में ऐसे समय में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ, जिन्होंने अपनी शिक्षाओं एवं सिद्धांतों से कर्म कांड एवं आडंबरों में दिखावा, जिसको कहते हैं ढोंगीपन या अंधविश्वास, उलझी जनता को एक सहज तथा सरल धर्म ने लोगों को आकृष्ट किया। अब आगे हम देखेंगे महात्मा BUDH KI JEEWANI। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व 563 ईस्वी पूर्व पूर्वोत्तर बिहार में कपिलवस्तु के निकट नेपाल की तराई में लुम्बिनी ग्राम के आम्रकुंज में हुआ था। उनके पिता शुद्धोधन शाक्य कुल के क्षत्रिय राजा थे। बच्चों, गौतम बुद्ध के जन्म के सातवें दिन ही उनकी माता महामाया का देहांत हो गया। अतः इनकी मौसी महाप्रजापति गौतमी ने इनका लालन पालन किया।
कई बार ये प्रश्न पूछा गया है, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि महात्मा बुद्ध की मौसी का क्या नाम था।
अरे।
तो बच्चों, महात्मा बुद्ध की मौसी का नाम था महाप्रजापति गौतमी। गौतम बुद्ध के जन्म के समय ही उन्हें देखकर कालदेव तथा ब्राह्मण कौंडिल्य ने यह भविष्यवाणी की थी कि वह या तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे, चक्रवर्ती अर्थात चारों दिशाओं को जीतने वाला राजा, अथवा महान सन्यासी। गौतम बुद्ध बचपन से ही चिंतनशील थे एवं प्रायः जम्मू वृक्ष अर्थात जामुन के वृक्ष के नीचे ध्यानमग्न बैठे रहते थे। उनकी इन गतिविधियों को देखते हुए 16 वर्ष की अल्पायु में ही गौतम बुद्ध का विवाह पड़ोसी कोलियगण की सुंदरी कन्या भद्रा कात्यायनी अर्थात यशोधरा, अन्य नाम भी है गोपा, बिंबा भी मिलते हैं, से कर दिया गया। इनका एक पुत्र भी हुआ, किंतु गौतम बुद्ध प्रसन्न नहीं हुए, वरन उसे मोह बंधन का राहु माना एवं उनका नाम रा, राहुल रखा। बच्चों, गौतम बुद्ध की विचारशील प्रवृत्ति को समृद्ध कुल का विलास, विलासिता से परिपूर्ण वैवाहिक जीवन भी बदल न सका। निरंतर ध्यानमग्न एवं चिंतनशील गौतम बुद्ध के लिए गृहस्थ जीवन का आकर्षण बेकार था। गौतम बुद्ध के मन में वैराग्य भावना अर्थात सन्यासी जीवन की भावना बलवती करने में उनके जीवन संबंधी चार दृश्यों में ने अहम भूमिका निभाई। ये चार दृश्य थे। पहला, एक जर्जर शरीर वाला व्यक्ति। दूसरा, एक रोगग्रस्त व्यक्ति। तीसरा, एक मृत व्यक्ति। चौथा, एक प्रश्न मुद्रा में भ्रमणशील सन्यासी जो सांसारिक मोहों से मुक्त प्रसन्नचित था।
जहां प्रथम तीन दृश्यों को देखकर गौतम बुद्ध को गहरा दुख हुआ, वहीं चौथे दृश्य ने उन्हें दुख निरोध का मार्ग दिखाया। अर्थात संन्यासी व्यक्ति ही जीवन में सुख, सुखी हो सकता है। बच्चों, गौतम बुद्ध के चिंतनशील क्रियाकलापों से चिंतित उनके पिता शुद्धोधन, पिता का नाम शुद्धोधन, अपने पुत्र को सांसारिक जीवन में लाने का हमेशा प्रयास किए। एक रात अनेक रमणीय गणिकाओं का नृत्य देखते देखते गौतम बुद्ध सो गए। रात को अचानक जब उनकी नींद खुली तो साज श्रृंगार विहीन निद्रामग्न गणिकाएं उन्हें भयानक दिखाई दी। कुछ के बाल बिखरे हुए थे एवं कुछ लगभग निर्वस्त्र थीं एवं भयानक खर्राटे भर रही थीं। इस दृश्य क्रम ने गौतम बुद्ध के मन में गृह त्याग की भावना को दृढ़ किया, यानी मजबूत किया। अंततः पत्नी यशोधरा एवं पुत्र राहुल को सोता छोड़कर उनतीस वर्ष 29 वर्ष की आयु में उन्होंने गृह त्याग दिया। बच्चों, ये प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि गौतम बुद्ध ने गृह कितने वर्ष की उम्र में त्यागा? तो बच्चों, उनतीस वर्ष की उम्र में गौतम बुद्ध ने गृह त्यागा था। अगले क्लास में हम आगे पढ़ेंगे। धन्यवाद।